जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dabang classes पर। तो दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं एमपी पुलिस कांस्टेबल एग्जाम 2022 में 29 जनवरी 2022 की फर्स्ट शिफ्ट में पूछे गए gk, जीएस, साइंस और mp gk के महत्वपूर्ण प्रश्न, जो कि आप लोगों की आने वाले एग्जाम जैसे एमपी फॉरेस्ट, एमपी जल प्रहरी और साथ ही साथ एमपीएसआई, एमपी कांस्टेबल जैसे एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट साबित होंगे, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में काफ़ी बनने के चांस रहेंगे। तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहें। चलिए देखते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन की आप लोगों से क्या पूछा गया था। तो फर्स्ट क्वेश्चन में आप लोग देखेंगे, यहां पर आप लोगों से पूछा गया था मध्य प्रदेश विधानसभा के अठारहवें अध्यक्ष कौन बने हैं। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह क्या होगा, तो करेक्ट आंसर है गिरीश गौतम। गिरीश गौतम जो है यह वर्तमान समय में मध्य प्रदेश विधानसभा के अध्यक्ष हैं। मध्य प्रदेश विधानसभा में सीटों की संख्या की बात की जाए तो वर्तमान समय में मध्य प्रदेश विधानसभा में सीटों की संख्या है 230 और मध्य प्रदेश विधानसभा भवन का नाम इंदिरा गांधी विधान भवन रखा गया है, यह भी आप लोगों को याद रखना है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं आप लोगों से क्या पूछा जा रहा है। तो यहां पर आप लोगों से पूछा गया है राष्ट्रीय किशोर सम्मान, राष्ट्रीय किशोर कुमार सम्मान किसको नहीं दिया जाता है। तो चार ऑप्शन आपको दिए गए थे जिसके अनुसार आपको आंसर बताना था। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड, यह सम्मान जो है गायकों को नहीं दिया जाता है। राष्ट्रीय किशोर सम्मान जो है प्रसिद्ध अभिनेता एवं पार्श्व गायक किशोर कुमार की स्मृति में वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में किशोर कुमार सम्मान की स्थापना की गई थी। यह सम्मान फिल्म निर्देशन, अभिनय, संवाद लेखन व गीत लेखन के क्षेत्र में प्रदान किया जाता है। इसकी पुरस्कार राशि जो है वह दो लाख रुपए है। अगर किशोर कुमार जी की बात की जाए तो किशोर कुमार जी का जन्म जो है यह मध्य प्रदेश के खंडवा जिले में हुआ था और इनकी मृत्यु जो है, अगर यहां पर देखिए एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि इनका समाधि स्थल कहाँ है। यह क्वेश्चन अभी आप लोगों के जो कांस्टेबल एग्जाम हुआ 2022 उसमें पूछा गया और आप लोगों का एमपीएसआई एग्जाम 2017 में भी पूछा गया प्रश्न है। तो इनका समाधि स्थल भी खंडवा में है, यह भी आप लोगों को याद रखना है। इनका जन्म भी हुआ था खंडवा में और इनका समाधि स्थल भी स्थित है खंडवा में। तो इनसे रिलेटेड ये क्वेश्चन पूछा जाता है और कभी-कभी क्वेश्चन इस तरीके से भी पूछा जाता है कि किशोर कुमार का संबंध किससे है, तो आपका आंसर होगा यह एक पार्श्व गायक थे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप लोगों से क्या पूछा गया, तो यहां पर आप लोगों से पूछा गया था निम्नलिखित में से कौन फीफा विश्व कप 2026 के लिए मेजबान देशों में से एक है। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह क्या होगा, फीफा विश्व कप 2026 की बात की जा रही है, आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर थ्री कनाडा। फीफा विश्व कप 2026 की संयुक्त मेजबानी जो है यूएसए, कनाडा और मैक्सिको के द्वारा की जा रही है। ठीक है, यह आपको याद रखना है कि यहां पर संयुक्त मेजबानी की जा रही है इन तीनों देशों के द्वारा और इनके नाम है यूएसए, कनाडो, कनाडा और मैक्सिको। फीफा की बात की जाए तो फीफा का फुल फॉर्म होता है international federation of association football और इसका जो मुख्यालय है वह ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में स्थित है। आप लोगों को काफी अच्छे से याद रखना है। चलिए याद रखिएगा आप लोग, फीफा का full form federation international de of association football, ये भी आप लोगों को याद रखना है। काफी इजी क्वेश्चन है, आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या पूछा जा रहा है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग देखेंगे, पूछा गया है निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में 2020-21 की तुलना में बजट 2021-22 में आवंटित व्यय कम है। तो यहां पर बजट से भी क्वेश्चन आप लोगों से MP gk से पूछे गए थे, तो आंसर होगा ग्रामीण विकास में। MP gk से एमपी पुलिस कांस्टेबल एग्जाम की हर शिफ्ट में 4 से 6 क्वेश्चन पूछे गए थे, लेकिन जब एग्जाम चल रहा था तो सारे कैंडिडेट एनालिसिस में क्या बोल रहे थे कि MP gk का कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछा गया था। लेकिन अभी मैंने आपको इतनी ज्यादा शिफ्ट सॉल्व करा दी है, लगभग 25 प्लस शिफ्ट का यहाँ पर हम आपको वीडियो बनाकर दे चुके हैं और हर शिफ्ट में आपने देखा है कि कम से कम 5 से 6 क्वेश्चन MP gk मिले। तो MP gk पढ़ना पड़ता है, पहले समझना पड़ता है कि कौन सा क्वेश्चन MP gk का है। आप पेपर देने चले जाएंगे, आपको पता ही नहीं होगा, MP gk आप पढ़ के नहीं जाएंगे तो आपको कैसे पता चलेगा कि MP gk आया था या नहीं आया था। वहां आपको ऐसा लिख के थोड़ी देगा कि मध्य प्रदेश के किशोर कुमार, वो तो बस ये बताएंगे कि किशोर कुमार सम्मान। तो ये आपको समझना होगा, जब MP gk आपका अच्छा होगा तो आप आसानी से समझ पाएंगे। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो MP gk आप लोगों को अगर काफी अच्छा करना है दोस्तों तो आप लोग MP gk की हमारी प्लेलिस्ट भी चेक कर सकते हैं, नहीं तो MP gk की जो हमने आपको 1250 प्लस बेस्ट एमसीक्यू और 1800 प्लस बेस्ट एमसीक्यू की पीडीएफ फाइल प्रोवाइड कराई है, इन्हें आप लोग जरूर पढ़िए। इनकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। यहीं से सारे के सारे MP gk के क्वेश्चन आप लोगों के एमपी पुलिस कांस्टेबल एग्जाम 2022 और आपके आबकारी एग्जाम 2023 में पूछे गए हैं और यहीं से MP gk के क्वेश्चन जो है आप लोगों के पटवारी एग्जाम में भी पूछे जा रहे हैं, फॉरेस्ट एग्जाम में भी यहीं से क्वेश्चन आएंगे। हमने जितनी भी pdf प्रोवाइड कराई है आप लोगों को, जैसे कि प्रीवियस ईयर पेपर आप लोग देख सकते हैं, एमपी पुलिस कांस्टेबल एग्जाम की 2022 की सभी शिफ्टों की पीडीएफ फाइल हिंदी और इंग्लिश दोनों ही मीडियम में, आबकारी एग्जाम 2023 की सभी शिफ्टों की पीडीएफ फाइल आप लोगों को देखने को मिल जाएगी, दोनों ही लैंग्वेज हिंदी इंग्लिश में। और आप लोगों को प्रीवियस ईयर पेपर साइंस के क्वेश्चन और साथ ही साथ MP gk की जो दो पीडीएफ मैंने आप लोगों को बताई है, यहाँ पर आपको दिखाई दे रही होगी, ये यहाँ से क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो यदि आप लोगों ने अभी तक ये pdf download नहीं की है तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करके आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। और आप लोगों को मैं बता दूं कि इन्हीं पीडीएफ से पढ़कर अभी पटवारी एग्जाम में रीवा के एक कैंडिडेट है, हमारे जो स्टूडेंट है, सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने 151 प्लस यहाँ पर कितना किया, स्कोर किया पटवारी एग्जाम में। और बहुत से ज़्यादा कैंडिडेट है जो हमें बता रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा फ़ोन कर करके बता रहे हैं कि सर आपकी पीडीएफ पढ़कर काफ़ी ज़्यादा स्कोर किया है। तो यहाँ पीडीएफ में से आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट होने वाला है। तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करके आसानी से सारी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। नहीं तो आप लोग इस नंबर पर, जो नंबर मैं आप लोगों को बता रहा हूं, इस नंबर पर हमें व्हाट्सअप कर कर भी हमसे यह सारी पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया दोस्तों आप लोगों से, पूंजी पर्याप्तता अनुपात क्या है? तो यहां पर आप लोगों से पूछा गया, तो इसका जो राइट आंसर है वह है एक बैंक के पास कितनी पूंजी उपलब्ध है इसकी माप होती है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहां पर क्या पूछा जा रहा है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा गया है, रीवा, सतना, पन्ना, जबलपुर, सिवनी, कटनी जिलों में से किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? तो देखिए यहां पर इस क्षेत्र की बात की जा रही है। राइट आंसर होगा आप लोगों का मिश्रित काला और लाल मध्यम। रीवा, सतना, पन्ना, जबलपुर, सिवनी, कटनी जिलों में मिश्रित काली और लाल मध्यम मिट्टी पाई जाती है।
यह आप लोगों को काफी अच्छे से याद रखना है, यहां से क्वेश्चन आप लोगों के लिए बनते हैं। मध्य प्रदेश की इस मृदा को लाल रेतीली मिट्टी भी कहा जाता है। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए क्या पूछा जा रहा है आप लोगों से, तो यहां पर आप लोगों से पूछा गया है मध्य प्रदेश की कौन सी जनजाति एशिया की सबसे बड़ी जनजाति है। तो राइट आंसर होगा आपका option number second third, Gond जनजाति। मध्य प्रदेश की गोंड जनजाति जो है एशिया तथा भारत की सबसे बड़ी जनजाति है, यह भी आप लोगों को याद रखना है। अगर आप लोगों से पूछ लिया जाए कि मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी, तब आपका आंसर भील होगा। मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति पूछा जाए तब आपका आंसर भील होगा। और अगर पूछा जाए कि भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी, तब आपका आंसर क्या होगा, गोंड होगा। यह आप लोगों को अच्छे से याद रखना है। और यह जो गोंड है मध्य प्रदेश की दूसरी सबसे बड़ी जनजाति है। गोंड जनजाति की जो सर्वाधिक जनसंख्या है मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले में पाई जाती है। छिंदवाड़ा जो है क्षेत्रफल के हिसाब से मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा जिला है। तो ये एक्स्ट्रा फैक्ट भी आप लोगों को याद रखना है जो मैं आपको बताता चलूंगा, क्योंकि यहां से एग्जाम में पूछे जाने वाले सारे एक्स्ट्रा फैक्ट मैं आपको बताता हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या पूछा है, तो यहां पर पूछा गया है किमोर पठार, किमोर पठार और सतपुड़ा पहाड़ी क्षेत्र कृषि जलवायु क्षेत्र निम्नलिखित में से किस जिले को कवर करते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर थ्री कटनी। किमोर पठार और सतपुड़ा पहाड़ी क्षेत्र कृषि जलवायु क्षेत्र जो है यह कटनी जिले को कवर करते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगर आपसे पूछा जाए कि कटनी क्यों फेमस है, तो आपको याद रखना है कि कटनी को चूना नगरी के नाम से भी जाना जाता है। यह भी आप लोगों को याद रखना है कि मध्य प्रदेश के किस शहर को चूना नगरी के नाम से जाना जाता है, तब आपका आंसर होगा कटनी को। और इसी कारण से कटनी में सीमेंट के काफी ज्यादा जो है फैक्ट्री है, यह आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर क्या पूछा गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है कौन सा शासक कटनी जिले के रूपधाम रूपनाथ धाम में 232 ईसा पूर्व तक रहे थे। तो राइट आंसर होगा इसका सम्राट अशोक। सम्राट अशोक जो है यह कटनी जिले के रूपनाथ धाम में 232 ईसा पूर्व तक रहे थे। अशोक की बात की जाए तो अशोक का संबंध मौर्य वंश से था। यह बिंदुसार का पुत्र तथा चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र था। अशोक ने बौद्ध धर्म की दीक्षा उपगुप्त से प्राप्त की थी। इसने मध्य प्रदेश में सांची के स्तूप का निर्माण भी कराया था। तो यह क्वेश्चन भी अक्सर पूछा जाता है कि मध्य प्रदेश में स्थित सांची स्तूप का निर्माण किसने कराया था, तो आंसर होगा सम्राट अशोक ने, जो कि बौद्ध धर्म को समर्पित है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए क्या पूछा जा रहा है, तो यहां पर आप लोगों से पूछा गया है, ये एक स्लोगन दिया गया है यहां पर और बोला गया है स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और रहेगा। यह जो स्लोगन है, यह जो नारा है, यह किसके द्वारा दिया गया था? तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों वह है बाल गंगाधर तिलक के द्वारा। बाल गंगाधर तिलक के द्वारा यह स्लोगन दिया गया, स्वराज्य मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा या और मेरा रहेगा। इस प्रकार से आप लोगों को लाइन दी गई। तो right answer option number first. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं आप लोगों से क्या पूछा जा रहा है। तो यहां पर आप लोगों से पूछा गया है निम्नलिखित में से किसने संगीत पर प्रसिद्ध पुस्तक संगीत रत्नाकर लिखी है। क्या पूछा गया आप लोगों से, किसने प्रसिद्ध पुस्तक संगीत रत्नाकर लिखी है? तो राइट आंसर होगा सारंग देव ने। संगीत पर प्रसिद्ध पुस्तक सारंग देव के द्वारा रच, संगीत रत्नाकर लिखी गई है, आप लोगों को याद रखना है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या पूछा जा रहा है।
तो यहाँ पर दोस्तों बजट से आप लोगों से क्वेश्चन पूछा गया था, तो अभी तक आप देख चुके हैं कि मध्य प्रदेश से कम से कम 8 से 10 क्वेश्चन इस शिफ्ट में हमें देखने को मिले हैं। तो MP GK काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट साबित होता है एमपी की किसी भी वैकेंसी में। अभी आप देख रहे होंगे कि पटवारी एग्जाम का एनालिसिस चल रहा है और हर कैंडिडेट क्या कह रहा है कि MP GK से कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा है। जब इसकी आंसर की आएगी ना, तब आप देखिएगा कि हर शिफ्ट में 5 से 7 क्वेश्चन MP GK के दिखेंगे, क्योंकि जो कैंडिडेट बोलते हैं एनालिसिस में MP GK नहीं आ रहा, उन्हें पता ही नहीं है कि MP GK है क्या। उन्होंने कभी MP GK पढ़ा ही होगा तभी तो उन्हें पता होगा, क्योंकि कांस्टेबल एग्जाम के एनालिसिस के समय भी स्टूडेंट यही कह रहे थे कि MP GK नहीं आ रहा है। और आप देख सकते हैं यही शिफ्ट में आप लोगों को सॉल्व करा रहा हूं और ऐसी कई शिफ्ट में आपको सॉल्व करा चुका हूं। हर शिफ्ट में MP GK के 5 से 7 क्वेश्चन थे। आबकारी एग्जाम की भी हमने आपको सारी शिफ्टें क्या कराई हैं, सॉल्व कराई हैं। आप वहां भी देख सकते हैं, वहां भी कैंडिडेट कह रहे थे MP GK के क्वेश्चन सर नहीं आ रहे हैं, लेकिन MP GK के क्वेश्चन हर शिफ्ट में 5 से 6 देखने को मिले हैं। आप वह सभी भी शिफ्ट का एनालिसिस भी देख सकते हैं और साथ ही साथ जितनी शिफ्ट का हमने फुल सॉल्यूशन कराया उन्हें भी आप वीडियो की हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। यहां पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, बजट 2021-22 में मध्य प्रदेश सरकार ने कृषि और संबंधित गतिविधियों के लिए अपने कुल व्यय का खालिस्तान आवंटित किया है, कितना परसेंट? तो राइट आंसर होगा 7.6%। बजट की बात की गई है 2021-22 की, तो यह क्वेश्चन उस समय करंट अफेयर का था, तो अब यह आपसे नेक्स्ट टाइम नहीं पूछा जाएगा, आप लोगों को याद नहीं रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए क्या पूछा जा रहा है, तो यहां पर आप लोगों से पूछा गया है निम्नलिखित में से किसे भारतीय प्रेस के मुक्तिदाता के रूप में जाना जाता है? तो राइट आंसर होगा चार्ल्स मेटकाफ को भारतीय प्रेस के मुक्तिदाता के रूप में जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहां पर आप लोगों से पूछा गया है ओलंपिक ध्वज में कितने छल्ले होते हैं। क्या पूछा जा रहा है कि जो ओलंपिक ध्वज होता है उसमें कितने छल्ले होते हैं, तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सेकंड 5। ओलंपिक ध्वज में 5 छल्ले होते हैं। ओलंपिक ध्वज का जो डिजाइन है पीरे डी कुबर्टिन द्वारा डिजाइन किया गया था। इन छल्लों में देखिए, ये छल्ले आप लोगों ने देखा होगा कहीं पर ओलंपिक होते हैं तो आपने इन्हें ध्यान से देखा भी होगा, ठीक है। इस प्रकार से ये 5 छल्ले बने हुए हैं। अब आप लोगों से पूछा गया है कि ये जो 5 छल्ले हैं इनमें सभी का कलर अलग अलग है, तो यह जो कलर है किसे दर्शाता है? तो यहाँ पर ये जो 5 छल्ले हैं ये अलग अलग 5 महाद्वीपों को दर्शाते हैं, जिन पे अलग अलग कलर के छल्ले अलग अलग महाद्वीप जो महाद्वीप है उनका निर्धारण करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, अगर मैं बताऊं आप लोगों को पहला नीला चक्र, तो नीला चक्र जो है यूरोप महाद्वीप का यूरोप महाद्वीप को दर्शाता है। पीला चक्र जो है वह एशिया को, काला चक्र अफ्रीका को, हरा चक्र ऑस्ट्रेलिया को और लाल चक्र जो है अमेरिका का प्रतिनिधित्व करता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या पूछा जा रहा है, तो यहां पर आप लोगों से पूछा गया था किस प्रसिद्ध भारतीय पार्श्व गायक ने मंच का नाम किशोर कुमार के रूप में अपनाया। तो इसका जो राइट आंसर वह है आभास कुमार गांगुली। देखिए यहां पर यह बोला गया है कि किशोर कुमार जो हैं इनका नाम बाद में किशोर कुमार हुआ, तो इससे पहले इनके बचपन का नाम या इनका जो प्रारंभिक नाम था वह क्या था? तब आपका आंसर होगा आभास कुमार गांगुली। इन्होंने मंच पर अपना नाम क्या अपनाया? किशोर कुमार अपनाया था। किशोर कुमार का जन्म या हम कह दें कि आभास कुमार गांगुली जी का जन्म जो है खंडवा जिले में हुआ था। इनका वास्तविक नाम किशोर कुमार गांगुली था। देखिए आभास कुमार गांगुली था, बाद में इन्होंने अपना नाम बदलकर किशोर कुमार किया। इनका निधन मुंबई में हुआ था और इनका समाधि स्थल जो है खंडवा में है। यह भी आप लोगों को याद रखना। अगर आपसे पूछा जाए कि किशोर कुमार का संबंध किससे है तो आपका आंसर होगा कि यह एक पार्श्व गायक और अभिनेता थे।
आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आप लोगों से क्या पूछा जा रहा है। तो यहां पर आप लोगों से पूछा गया है, जलियांवाला बाग हत्याकांड से पहले निम्न में से किस अंग्रेज मिशनरी को गलियों में मृत अवस्था में छोड़ दिया गया था? तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर एक, मार्सेला शेरवुड को। जलियांवाला बाग हत्याकांड से पहले अंग्रेज मिशनरी मार्सेला शेरवुड को गलियों में मृत अवस्था में छोड़ दिया गया था। जलियांवाला बाग हत्याकांड की बात की जाए तो यह 13 अप्रैल 1919 को घटित हुआ था, यह आप लोगों को याद रखना है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं आप लोगों से क्या पूछा जा रहा है। तो यहां पर आप लोगों से पूछा गया है, प्रत्येक बैंक को अपने कुल कैश रिजर्व का जो निश्चित हिस्सा आरबीआई या रिजर्व बैंक के पास रखना होता है उसे क्या कहा जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का नगद आरक्षित अनुपात कहा जाता है। प्रत्येक बैंक को अपने कुल कैश रिजर्व का एक निश्चित हिस्सा रिजर्व बैंक के पास रखना होता है, इसे नगद आरक्षित अनुपात या सीआरआर कैश रिजर्व रेशो के रूप में भी जाना जाता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपसे क्या पूछा गया था। तो यहां पर आप लोगों से पूछा गया था, मूल अफ्रीकी जनजाति पिग्मी निम्नलिखित में से किस नदी घाटी में पाई जाती है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का कांगो। मूल अफ्रीकी जनजाति पिग्मी जो है किस नदी घाटी में पाई जाती है, अगर आपसे पूछा जाए तब आपका आंसर होगा कांगो नदी घाटी में पाई जाती है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा गया है, लोसर उत्सव निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य से संबंधित है? चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया लोसर उत्सव का संबंध किस भारतीय राज्य से है? आंसर होगा हिमाचल प्रदेश से। लोसर उत्सव का संबंध किस राज्य से है? तो आपका आंसर होगा हिमाचल प्रदेश से, और यह तिब्बती नव वर्ष का एक त्योहार है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा गया था, मध्य प्रदेश में भारत में खालिस्तान आदिवासी आबादी थी जनगणना 2011 के अनुसार। तो जनगणना 2011 के अनुसार मध्य प्रदेश की आबादी कितनी थी आप लोगों से यह पूछा जा रहा है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है सर्वाधिक। देखिए मध्य प्रदेश में भारत में सर्वाधिक आदिवासी आबादी थी 2011 के अनुसार। इस क्वेश्चन का मतलब यह है कि भारत में सबसे ज्यादा आदिवासी जनजाति किस राज्य में पाई जाती है, तब आपका आंसर क्या होगा, मध्य प्रदेश राज्य में पाई जाती है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं आपसे क्या पूछा है। तो यहां पर आप लोगों से पूछा गया है एंथलेट, देखिए एंथेलमिंटिक्स नियंत्रित करने में मदद क्या कर सकता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है एस्कैरियासिस। इसका आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आप लोग इसका। यहाँ पर हमारे साइंस के क्वेश्चन स्टार्ट हो गए, gk और mp gk के क्वेश्चन समाप्त हो चुके हैं दोस्तों। फर्स्ट क्वेश्चन में देखिए यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन हमारा साइंस का क्या पूछा है, उत्प्लावकता जो है किस पर निर्भर करती है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है केवल द्रव का घनत्व और डूबी हुई वस्तु के आयतन पर उत्प्लावकता निर्भर करती है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं आप लोगों से क्या पूछा जा रहा है। तो यहां पर आप लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में देखेंगे, यहां पूछा गया है रेड डेटा बुक में किन प्रजातियों का रिकॉर्ड होता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है लुप्त प्राय प्रजातियों का। रेड डेटा बुक में लुप्त प्राय प्रजातियों का या ऐसी प्रजातियां जो लुप्त होने की कगार पर हैं या लुप्त हो चुकी हैं उन प्रजातियों का रिकॉर्ड रखा जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं आप लोगों से क्या पूछा जा रहा है। तो यहां पर आप लोगों से पूछा है निम्नलिखित में से कौन कवक और बैक्टीरिया से बना एक एंटीबायोटिक नहीं है?
तो इसका जो राइट आंसर है वह है रेसुवास्टेटिन। इसके अलावा अगर आप लोग देखें यहाँ पर स्ट्रेप्टोमाइसिन, इरिथ्रोमाइसिन और टेट्रासाइक्लिन यह सभी क्या है, कवक और बैक्टीरिया से बने हुए एंटीबायोटिक हैं। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आप लोगों से क्या पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है यदि विस्थापन शून्य हो तो किया गया कार्य क्या होता है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का शून्य होता है। देखिए अगर इसका फार्मूला क्या है, कार्य बराबर से होता है एफ इंटू कॉस थीटा, ठीक है, कॉस यहाँ पर देखिए कॉस डी, यहाँ पर डी कॉस थीटा होता है, विस्थापन यहाँ पर ऑलरेडी पहले लिखा हुआ है एफ इंटू डी यहाँ पर कॉस थीटा होता है, इस प्रकार से फॉर्मूला होता है। अब यहाँ पर देखिए आप लोग कहेंगे कि अगर विस्थापन शून्य, ये एक वस्तु यहाँ है और ये यहाँ तक गई और फिर वापस इसी स्थान पर आ गई, तो यहाँ पर विस्थापन जीरो हुआ, अर्थात डी का मान क्या हो गया, जीरो हो गया। तो अब यहाँ पर आप कोई भी वैल्यू रख दीजिए तो आंसर क्या आएगा आप लोगों का, जीरो ही आएगा, मतलब किया गया जो कार्य होगा वो क्या होगा, जीरो, अर्थात विस्थापन शून्य होने पर कार्य जीरो होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है अनाज के आटे में खालिस्तान का उपयोग श्वेत करने वाले एजेंट के रूप में किया जाता है। तो इसका जो राइट आंसर है वह देखिए यहाँ पर एजिडोकार्बोनामाइड का, एजिडोकार्बोनामाइड का उपयोग अनाज के आटे को श्वेत करने वाले एजेंट के रूप में उपयोग किया जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपसे क्या पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है होस्टेरिया कुछ खालिस्तान में पाया जाता है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सेकेंड, पौधे में। होस्टेरिया कुछ पौधों में पाया जाता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आप लोगों से क्या पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर देखिए आप लोगों को मैं पूरी तालिका एक साथ दिखाने की कोशिश करता हूं। यहाँ पर आप लोगों को इस प्रकार से क्वेश्चन दिया गया था एक, देखिए यह रहा पूरा क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर। यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है, देखिए एक तरफ आप लोगों को एक संघ का नाम दिया गया, दूसरी तरफ उससे रिलेटेड जो आप लोगों को जानकारी है वह दी गई है। तो आप लोगों को बताना है कि कौन सा किससे संबंधित है, सुमेलित करना है, सही जोड़ी बनाना है। पेरोजोआ की बात की जाए तो पेरोजोआ का संबंध किससे, तो इसका जो राइट आंसर है पेरोजोआ में शिथिल एकत्रित कोशिकाएं होती हैं। इसके बाद देखिए दंशकोरक की बात की जाए तो दंशकोरक जो है यह कोशिकाओं का अपराध रक्षा और लगाव होता है। अब यहाँ पर देखिए चेयानोसाइट्स की बात की जाए तो पानी से करंट बनाता है और भोजन के कण को निगलता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपसे क्या पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा फाइला आर्थ्रोपोडा की विशेषता नहीं है। तो इसका बताना था आप लोगों को। तो यहाँ पर देखिए कौन सी विशेषता नहीं है, तो आंसर होगा वे ट्यूब फीट के माध्यम से चलते हैं, यह आर्थ्रोपोडा की विशेषता नहीं है। आर्थ्रोपोडा में क्या आते हैं, तो आर्थ्रोपोडा के अंतर्गत सारे के सारे कीड़े मकोड़े आते हैं। कीड़े मकोड़े जैसे कि आप बात की जाए मच्छर, मक्खी, जितने भी कीट पतंग है वह सब किसमें आते हैं, आर्थ्रोपोडा संघ में आते हैं। आर्थ्रोपोडा जो है जीव जगत का सबसे बड़ा संघ है। तो इसमें जितने भी कीड़े मकोड़े हैं आप देख सकते हैं ज्यादातर क्या होते हैं, यह उड़ने वाले होते हैं। तो यहाँ पर देखिए इसमें युक्त परिशिष्ट होता है, प्रारंभिक अवस्था के दौरान त्वचा को झड़ा देता है और सबसे बड़ा फायदा है। यह तीनों ही क्या है, बिल्कुल सही है आर्थ्रोपोडा के बारे में। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपसे क्या पूछा गया है। तो यहां पर आप लोगों से पूछा गया है एक पत्ती में सिराओं द्वारा बनाई गई संरचना को क्या कहा जाता है। तो राइट आंसर होगा सिरा विन्यास। क्लास सिक्स, सेवन और एट का क्वेश्चन है, आप कह सकते हैं सिक्स टू एट में यह सारे क्वेश्चन आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे। तो यहां पर पूछा गया एक पत्ती में सिराओं द्वारा बनाई गई संरचना को क्या कहा जाता है, तो आपका आंसर होगा सिरा विन्यास कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया, तो यहां पर आप लोगों से पूछा है फेसियोला का संबंध किससे है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, तो इसका जो राइट आंसर वह है पृथुकृमि से। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या पूछा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है किचन, बाथरूम और लॉन्ड्री में उत्पन्न होने वाले अपशिष्ट जल को क्या कहते हैं? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ग्रेवाटर। किचन, बाथरूम और लॉन्ड्री में उत्पन्न होने वाले अपशिष्ट जल को ग्रेवाटर के नाम से जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है चंद्रमा की सतह पर तापमान खालिस्तान तक होता है। तो चंद्रमा की सतह पर जो तापमान है वो कहां से कहां तक होता है, आपसे ये पूछा गया। तो इसका जो राइट आंसर वह है 190 डिग्री सेल्सियस से 110 डिग्री सेल्सियस तक। चंद्रमा की सतह पर जो तापमान है वह 190 डिग्री सेल्सियस से 110 डिग्री सेल्सियस तक होता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या पूछा जा रहा है। तो आप लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर देखेंगे पूछा गया है हवा में एक वस्तु का वजन 20 न्यूटन है। क्या पूछा गया है? हवा में एक वस्तु का वजन 20 न्यूटन है। जब एक तरल में पूरी तरह से डुबोया जाता है तो इसका केवल 16 न्यूटन वजन होता है। वस्तु द्वारा विस्थापित तरल का वजन कितना है? तो बिल्कुल सरल सा क्वेश्चन है, 4 न्यूटन है। देखिए एक हवा में मतलब एक आपके हाथ में कोई पदार्थ है, कोई वस्तु है, उसका वजन 20 न्यूटन है। जब उसे आप पानी में डुबा देते हैं तो उसका वजन जो है कितना हो जाता है, 16 न्यूटन हो जाता है। इसका मतलब वो जो 4 न्यूटन उसका बल कम हुआ है वह किस वजह से हुआ है, उसका जो 4 न्यूटन जो वजन है कम हुआ है वह किस वजह से हुआ है, तो उसके द्वारा जितना जल विस्थापित किया गया है उसकी वजह से उसका वजन में कमी आई है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए यहाँ पर आप लोगों से क्या पूछा गया है। तो देखिए दोस्तों यहाँ से आप लोगों से अच्छा रोगाणु अर्थात साइंस का ही क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चन में पूछा है यहाँ पर आप लोगों को कथन दिया गया है रोगाणु रोधक कीटाणु नाशों से भिन्न होते हैं। कारण उसका दिया है जीवित ऊतक पर एंटीसेप्टिक लागू होते हैं और कीटाणु शोधक पशु ऊतक पर लागू होते हैं। तो देखिए ए और आर दोनों ही सत्य हैं। जो रोगाणु रोधक होते हैं कीटाणु नाशक से भिन्न होते हैं, क्योंकि रोगाणु रोधक मतलब रोगाणुओं को रोकने वाले और कीटाणुनाशक जो कीटाणु हो जाए उसे नाश करने वाले। अब इसका कारण क्या है, देखिए कारण दिया जीवित ऊतक पर एंटीसेप्टिक लागू होते हैं और कीटाणु शोधक पशु ऊतक पर लागू होते हैं, इस वजह से। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यहां से स्टार्ट होती है आपकी रीजनिंग। तो अब आप देख पाएंगे कि यहाँ पर आप लोगों के आगे रीजनिंग और मैथ्स के क्वेश्चन है दोस्तों। तो आप लोगों को यदि यह pdf फाइल डाउनलोड करना है, सभी शिफ्टों की आसानी से इनकी प्रिपरेशन करना है, आने वाले एग्जाम को और बेहतर करना है, तो आप लोग वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करके आसानी से सारी pdf download कर सकते हैं। नहीं तो आप इस नंबर पर, जो नंबर हम आप लोगों को दे रहे हैं, इस नंबर पर व्हाट्सएप करके भी हमसे आज सारी pdf आसानी से प्राप्त कर सकते हैं, जिससे आपकी प्रिपरेशन बेहतर हो पाएगी और आने वाले एमपी फॉरेस्ट, एमपी जेल प्रहरी, एमपीएसआई और एमपी कांस्टेबल जैसे एग्जाम में आप लोगों का भी सिलेक्शन हो पाएगा। तो यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन के बटन जरूर दबा लें ताकि ऐसे इंपॉर्टेंट एजुकेशनल वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचते रहे। जय हिंद दोस्तों।